Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 3 अगस्त 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब था 1 अगस्त। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि टोक्यो ओलंपिक में महिला डिस्कस थ्रो फाइनल के लिए किस भारतीय ने क्वालिफाई किया है, तो इसका सही जवाब था कमलप्रीत कौर। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है, तो इसका सही जवाब है option number D, PV Sindhu. तो पीवी सिंधु ने कांस्य पदक मैच में चीन की हे बिंग जियाओ को हराकर ओलंपिक में दो व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनकर इतिहास रच दिया। पीवी सिंधु सुशील कुमार के बाद दो व्यक्तिगत ओलंपिक जीतने वाली दूसरी भारतीय बन गई। इससे पहले वह चीनी ताइपे की ताई तजू यिंग से महिला एकल के सेमीफाइनल में हार गई थी। उन्होंने तस्वीर में देखिए। रियो में पिछले ओलंपिक में कैरोलिना मारिन से फाइनल में हारने के बाद सिंधु ने रजत पदक जीता था। सिंधु अब तक विश्व चैंपियनशिप और ओलंपिक में कुल 7 पदक जीत चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पीएम नरेंद्र मोदी ने डिजिटल भुगतान के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कैशलेस और संपर्क रहित उपकरण लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है option number C, e rupee. तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ई रूपी लॉन्च किया। यह डिजिटल पेमेंट के लिए कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस माध्यम है। यह क्यूआर कोड या एसएमएस स्ट्रिंग आधारित ई वाउचर है जिसे लाभार्थियों के मोबाइल पर पहुंचाया जाता है। इसे National Payments Corporation of India ने अपने यूपीआई प्लेटफॉर्म पर वित्तीय सेवा विभाग, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सहयोग से विकसित किया है। यह तस्वीर में देखिए। इसका उपयोग मातृ और बाल कल्याण योजनाओं के तहत दवाएं और पोषण संबंधी सहायता, टीबी उन्मूलन कार्यक्रमों, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जैसी स्कीमों के तहत दवाएं और निदान, उर्वरक सब्सिडी इत्यादि देने की योजनाओं के तहत सेवाएं उपलब्ध कराने में किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत में मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 1 अगस्त। तो 1 अगस्त को देश भर के विभिन्न संगठनों द्वारा मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया। मोदी सरकार ने 1 अगस्त 2019 को 3 तलाक की प्रथा के खिलाफ कानून लाया, जिसने 3 तलाक के सामाजिक कदाचार को एक आपराधिक अपराध बना दिया है।
अगस्त 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने तीन तलाक की प्रथा को असंवैधानिक घोषित किया था। दिसंबर 2017 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले और भारत में तीन तलाक के मामलों का हवाला देते हुए सरकार ने संसद में मुस्लिम महिला विवाह अधिकारों का संरक्षण विधेयक पेश किया। विधेयक लोकसभा द्वारा पारित किया गया था, लेकिन राज्यसभा में विपक्ष द्वारा इसे रोक दिया गया था। विधेयक को जुलाई 2019 में संसद के दोनों सदनों द्वारा फिर से पेश किया गया और पारित किया गया। इस कानून में उल्लंघन के लिए तीन साल की जेल का प्रावधान है और उल्लंघनकर्ता को जुर्माना देने के लिए भी उत्तरदायी बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नए लेखा महानियंत्रक सीजीए के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, दीपक दास। तो श्री दीपक दास 1986 बैच के भारतीय सिविल लेखा सेवा आईसीएएस अधिकारी हैं। उन्हें भारत सरकार द्वारा 1 अगस्त 2021 से वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग में लेखा महानियंत्रक सीजीए के रूप में नियुक्त किया गया है। श्री दास ने भारत सरकार में केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर रहते हुए महत्वपूर्ण विभागों को संभाला है। उन्होंने रक्षा मंत्रालय में उप सचिव के साथ साथ निदेशक के पद पर कार्य किया है। उन्होंने तस्वीर में देखिए। सीजीए का कार्यभार संभालने से पहले श्री दास ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड में प्रधान मुख्य लेखा नियंत्रक के रूप में कार्य किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका सही जवाब है option number C, vice admiral S N Ghormade. तो वाइस एडमिरल एस एन घोरमड़े ने नई दिल्ली के साउथ ब्लॉक में आयोजित एक औपचारिक समारोह में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया। उन्हें 1 जनवरी 1984 को भारतीय नौसेना में कमीशन दिया गया था। उन्हें तस्वीर में देखिए। वाइस एडमिरल घोरमड़े को 26 जनवरी 2017 को अति विशिष्ट सेवा मेडल, 2007 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा नौसेना मेडल और 2000 में नौसेना प्रमुख द्वारा प्रशस्ति से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए और भारतीय सेना के बीच किस राज्य में हॉटलाइन स्थापित की गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, सिक्किम। तो चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए और भारतीय सेना के बीच तिब्बती स्वायत्त क्षेत्र के खंबा दजोंग में कोंगरा ला उत्तरी सिक्किम में एक हॉटलाइन स्थापित की गई है। दोनों देशों की सेनाओं ने सीमाओं पर विश्वास और सौहार्दपूर्ण संबंधों की भावना को आगे बढ़ाने पर सहमत हुए हैं। यह पूर्वी लद्दाख, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में दो दो सहित देशों के बीच स्थापित होने वाली छठी हॉटलाइन है। बात कर लेते हैं यहाँ पर सिक्किम की, तो इसकी कैपिटल है गैंगटॉक, सीएम है प्रेम सिंह तमांग, गवर्नर है गंगा प्रसाद।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राज्य फोरेंसिक विज्ञान संस्थान की आधारशिला रखी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ। तो केंद्र सरकार की सभी 44 योजनाओं के क्रियान्वयन में उत्तर प्रदेश सबसे आगे है। उन्होंने विंध्याचल गलियारा परियोजना यानी विंध्याचल कॉरिडोर प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी और मिर्जापुर में रोप वे का उद्घाटन किया। इससे पहले दिन में गृह मंत्री ने लखनऊ में सरोजनी नगर के पीपरसन क्षेत्र में उत्तर प्रदेश फोरेंसिक विज्ञान संस्थान यानी यूपीआईएफएस की भी आधारशिला रखी। राज्य कानून व्यवस्था, बिजली, स्वच्छता, स्वास्थ्य, कृषि, रोजगार, मुफ्त रसोई गैस वितरण और भ्रष्टाचार समाप्त करने के क्षेत्र में शीर्ष स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य की पहली सड़क सुरंग कुथिरन सुरंग चालू की गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, केरल। तो नितिन गडकरी ने केरल में 1.6 किलोमीटर लंबे कुथिरन सुरंग के एक छोर को खोलने का निर्देश दिया है। यह राज्य की पहली सड़क सुरंग है और इसे केरल के तमिलनाडु और कर्नाटक से जोड़ने में काफी सुधार होगा। 165 करोड़ के अनुमानित लागत वाली सुरंग के लिए ब्लास्टिंग जून 2016 में शुरू हुई थी। बात करें यहाँ पर केरला की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Mulla Periyar dam Periyar, Idukki dam Periyar और काकी डैम काकी। नेशनल पार्क्स में आता है Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park और पेरियार नेशनल पार्क। केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, चीफ मिनिस्टर है पिनारई विजयन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय महिला हॉकी टीम ने किस देश की टीम को हराकर अपने ओलंपिक सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया। तो भारतीय महिला हॉकी टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर अपने पहले ओलंपिक सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। भारतीय महिला हॉकी टीम खिलाड़ी गुरजीत कौर के ड्रैग फ्लिक के जरिए विजयी गोल किया गया। अब भारत का सामना अर्जेंटीना से होगा, जिसने पहले जर्मनी को हराया था। भारत पुरुष हॉकी टीम 3 अगस्त को विश्व चैंपियन बेल्जियम से खेलेगा। बात करें यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की, तो इसकी कैपिटल है Canberra, currency Australian dollar. Next question देखो, हाल ही में किस शहर का अमागढ़ किला खबरों में था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, जयपुर। तो हाल ही में जयपुर के ऐतिहासिक अमागढ़ किले और किले के अंदर स्थित अंबा माता मंदिर ने राजस्थान में सामुदायिक युद्ध छेड़ दिया। भाजपा के राज्यसभा सदस्य और मीना समुदाय के दिग्गज नेता डॉक्टर किरोरीलाल मीना को किले पर मीना समुदाय का झंडा फहराने के बाद गिरफ्तार किया गया था, लेकिन बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। मीना समुदाय के सदस्यों का दावा है कि अठारहवीं शताब्दी का अमागढ़ किला जयपुर में राजपूत शासन से पहले के एक मीना शासक द्वारा बनाया गया था और सदियों से उनका पवित्र स्थल रहा है। हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के आरोप में विधायक ने यह भी दावा किया कि उनके समुदाय के लोग किले में अंबा माता और अन्य देवताओं की पूजा करते थे।
बात करें यहाँ पर राजस्थान की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है जवाहर सागर चंबल, जसवंत सागर लूनी और राणा प्रताप सागर चंबल। नेशनल पार्क्स में आता है Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, Keoladeo national park और डेजर्ट नेशनल पार्क। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, गवर्नर है कलराज मिश्रा, चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है जयपुर सिटी और जंतर मंतर। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो दो इंडिविजुअल ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली इंडियन विमेन बन गई हैं पीवी सिंधु। डिजिटल पेमेंट करने के लिए लॉन्च किए गए कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस इंस्ट्रूमेंट का नाम है e rupee. Muslim women rights day एक अगस्त को मनाया जाता है। New controller general of accounts बन गए हैं दीपक दास। नेवल स्टाफ के वाइस चीफ बन गए हैं vice admiral S N Ghormade. Indian army और चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए के बीच सिक्किम में एक हॉटलाइन स्थापित की गई है। State institute of forensic science की आधारशिला लखनऊ में रखी गई। केरला में कुथिरन टनल को चालू किया गया। इंडियन वुमेन हॉकी टीम ने ऑस्ट्रेलियन टीम को हराकर ओलंपिक सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया है और जयपुर का अमरगढ़ फोर्ट हाल ही में खबरों में है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, भारत में मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारे दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.